Welcome students, class twelfth के टेस्ट सीरीज के फाइव पार्ट में आपका स्वागत है। आइए स्टार्ट करते हैं। आज हमने आपके लिए जो टोटल टेन यहाँ पर mcqs प्रिपेयर किए हैं और साथ ही आपको आंसर्स भी याद होंगे और आपका स्कोर भी चेक होगा। आइए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सदाव वाले से लिया है। Sadao found Tom on, very most important है, काफ़ी अंदर से निकाला हुआ क्वेश्चन है क्योंकि बोर्ड में आजकल डीप से क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं। हमारी मजबूरी है कि हमें उन सब की तैयारी करके जानी होगी अगर हमें हंड्रेड का टारगेट लेकर चल रहे हैं तो। सदाओ को टॉम मिला था, चार ऑप्शन आपके सामने, आपको पता हो तो बहुत अच्छा, नहीं तो कम से कम आज ये पक्का याद हो जाएगा आपको। अब अगर ये आ गया तो आप पक्का बना कर आएंगे, जरूर से आंसर आ गया होगा। मुझे लगता है कई स्टूडेंट्स को ये आंसर नहीं आया होगा क्योंकि ये इस पर ध्यान बहुत कम स्टूडेंट्स देते हैं या टीचर भी इनको निकाल देते हैं। और इसका सही आंसर है, मैं आज आपको याद करवा दूंगा, यह है इक्कीस फरवरी यानी इक्कीस फरवरी को वो उसे मिला था। Number two, the servants left the Sadao's home after day of Tom's reaching, यानी जब टॉम वहाँ आया उसके इतने दिन बाद में नौकर सदाव का घर छोड़कर चले गए थे। कितने दिन टॉम वहाँ रहा, उन्होंने इंतजार किया भाई इसको भेज दे, इसको भेज दे, वो नहीं जाना चाहते थे नौकर घर छोड़कर, पर मजबूरी में गए। कौन से दिन गए थे टॉम के वहाँ रहने के बाद? चार ऑप्शन है, फिफ्टींथ, फिफ्थ, सेवन्थ, टेंथ। और इसका सही आंसर है, अगर आपको आ गया हो तो बहुत अच्छा, नहीं आया हो तो सी सेवन्थ याद रखना। Question number three, the wizard demanded pennies from Roger Skunk. ये तो जरूर आ गया होगा, विजर्ड ने कितने सिक्के मांगे थे रोजर स्कंक से, आपको जरूर आ गया होगा। और इसका सही आंसर आपको पता है B seven. Four, Roger Skunk had only pennies. Roger Skunk के पास कितनी पेनीज थी? आपके पास चार ऑप्शन है, फोर, थ्री, टू, फाइव, ये भी जरूर आ गया होगा। उसके पास कितनी थी? मात्र four pennies. Number five, the rubber ring content, जो मैकलीरी रबर रिंग लेकर आया था उसमें क्या था? ह्यूमन ब्लड था, पिग्स ब्लड था, फॉक्स ब्लड था, टाइगर्स ब्लड था। आपको पता होगा युवांस ने पूरा अपने शरीर पर वो ब्लड लगा लिया था। कौन सा ब्लड था वो जल्दी बताइए स्टूडेंट्स, इतना ही समय मिलेगा आपको। कौन सा ब्लड था अपना आंसर जरूर से चेक कीजिए। और उसमें वो भर कर लाया था पिग्स ब्लड, याद रखना पिग्स ब्लड स्लोटर हाउस से लेकर आया था। Question six, the address for Evans to reach was at. Address को जो क्लू दिया था कि यहाँ पर तुम्हें पहुंचना है, कहाँ पहुंचना था उसे? Golden Lion, Newbury, Elsfield Way या रेड क्लिप, कहाँ पहुंचना था? इवांस को जो पता दिया था कोड वर्ड में कहाँ पहुंचना था, जरूर आपको आंसर आ गया होगा। और इसका सही आंसर है Golden Lion. Question seven, who was the detective chief inspector, यानी डिटेक्टिव चीफ इंस्पेक्टर कौन था इनमें से? मिस्टर बेल था, मिस्टर कार्टर था, मिस्टर जैक्सन था, मिस्टर स्टीफन्स था, कौन था इनमें से डिटेक्टिव चीफ इंस्पेक्टर? उसका सही आंसर है mister Bell.
Question 8, the reference number was, ये रेफरेंस नंबर वहाँ लिखा होता आपको पता होगा, जो उसका पेपर हुआ था वहाँ बताया था, ये भी एक क्लू था वहाँ पहुँचने के लिए, और इसी के जरिए गवर्नर भी दोबारा इवांस को गिरफ्तार कर पाया था। इनमें से कौन सा था वो रेफरेंस नंबर, जरूर ध्यान आ गया होगा आपको, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये चार ऑप्शन आपके सामने, कौन सा रेफरेंस नंबर था और इसका सही आंसर है डी। आगे बढ़ते हैं, They ran away after deceiving the governor from Golden Lion Hotel to, यानी गोल्डन लॉयन होटल उसने गिरफ्तार कर लिया था इवांस को, जाकर वहां से भी वो भाग गए। वहां से कहाँ भागे वो फिर, न्यूयॉर्क, न्यूबरी, एल्सफील्ड वे, हेडिंगटन, वहां से कहाँ भागे? चैप्टर के एंड में आपको पता होगा, लास्ट में बताया गया है कि अब वहां चलते हैं, कहाँ गए थे वो, बिल्कुल लास्ट लाइन है ये, जो उसके बाद चैप्टर समाप्त हो जाता है। इसका लास्ट लाइन और इसका आंसर है Newbury. Question 10, Bama was studying in class, Bama पढ़ाई कर रही थी कौन सी क्लास में? थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में, सिक्स्थ में। आपके सामने चार ऑप्शन है। बामा कौन सी क्लास में पढ़ाई कर रही थी, चार ऑप्शन है, जरूर आंसर आ गया होगा। इस चैप्टर की पहली लाइन ही है, शुरुआत में ही है, और यह थर्ड क्लास में। इस प्रकार आज हमने 10 questions कंप्लीट किए। कंटिन्यू एग्जाम तक हर ग्रामर की, mcqs की और आपके राइटिंग पार्ट की और क्वेश्चन आंसर्स की सबकी आपके लिए प्रैक्टिस करवाते रहेंगे। एग्जाम में टारगेट 100 आउट ऑफ 100 हमारा लक्ष्य है, वो आपको दिलवा कर रहेंगे। अपने फ्रेंड्स को भी जरूर शेयर कीजिए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए स्टूडेंट्स। Thank you.